नमस्कार, मेरा नाम है बंशीलाल पालीवाल। आप सभी का मेरे इस YouTube चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो मैं आप सबको धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने मेरे इस चैनल पे पैंसठ हजार से ज़्यादा सदस्य जोड़ दिए हैं। अब आज का विषय लेते हैं हम कि हम जिस कार्ड का, SD CARD का इस्तेमाल हमारे कैमरे के अंदर करते हैं उसकी देखभाल हम कैसे करें। कई बार कॉल्स मिले हैं कि मेरे कैमरे के अंदर कार्ड एरर का ऐसा कुछ लिखा हुआ आ रहा है। इवन एक बार मेरे स्वयं के साथ में भी ऐसा हुआ है कि मैंने पूरी वेडिंग जो ए से लगा के जेड तक होना थी उसको मैंने बिल्कुल लास्ट मोमेंट में मैं आ रहा था और उसी समय अचानक मेरे कार्ड ने एक मैसेज फ्लैश कर दिया। तो उस समय मेरी भी हालत ऐसी हो गई थी, ठंड के दिनों में माथे पे पसीना। उस समय उस कार्ड को बाहर निकाल लिया, दूसरा कार्ड डाल दिया और घर आकर के देखा मुझे सारे फोटोग्राफ्स मिल गए थे। सोचिए यदि मेरा कार्ड के मेरी पूरी जो वेडिंग है वो अगर मुझे नहीं मिलती या वो कार्ड उस जगह जाकर के करप्ट हो जाता, तो मैंने समझदारी ये की कि उस कार्ड को बाहर निकाला और अपना काम दूसरे कार्ड को डाल करके मैंने करना शुरू कर दिया। तो मेरे साथ में भी हुआ है और आप में से भी हो सकता है कई लोगों के साथ में हुआ होगा, और जिनके साथ नहीं हुआ है तो वो कुछ सावधानियां जरूर रख ले। कार्ड की सार संभाल, कार्ड को कैसे केयर करें, इसी मुख्य बिंदु के ऊपर हम लोग आज चर्चा करेंगे। तो इस चर्चा के अंतर्गत हम पहले बिंदु को पकड़ते हैं कि जब भी आप अपने कैमरे के अंदर कार्ड को डालें तो सबसे पहले आप ये श्योर कर लें कि मेरा कैमरा ऑफ है। आपका कैमरा ऑन है, आपने कार्ड बाहर से निकाला, अंदर डाला, तो आपके लिए कभी भी मुसीबत तैयार है। हो सकता है आपके कार्ड के अंदर कुछ फोटोग्राफ हो, आपने ऑन कैमरा के अंदर उसको बाहर भी निकाल रहे हो, वापस अंदर भी डाल रहे हो, तो कभी भी कुछ भी एरर आ सकता है, कार्ड में भी करप्ट हो सकता है। तो ये सावधानी जरूर रखें। जब जब भी कार्ड को निकालें, कैमरा बंद करें, उसके बाद कार्ड निकालें। फिर आपको करना है कि जब आप कार्ड कैमरे के अंदर डाल देते हैं SD CARD, तो उसे माना कि ये निकॉन कैमरा है, मैंने इसके अंदर कार्ड डाला, तो सबसे पहले वेडिंग में या कहीं शूट करने के लिए जाने से पहले आप लोग इस कार्ड को, इस SD CARD को उसी कैमरे के अंदर फॉर्मेट कीजिए जो कैमरा लेकर के आप जाने वाले हैं। फॉर्मेट करने से इस कैमरे का जो सॉफ्टवेयर है वो कुछ फाइल्स ऐड करके उस कार्ड में एक फोल्डर बना के रखता है। हो सकता है वो हाइड हो, हो सकता है वो हमें दिखाई भी दे।
लेकिन ये ज़रूरी है। ऐसा नहीं हो कि हमने कंप्यूटर के अंदर कार्ड को फॉर्मेट कर लिया है, हम श्योर हो गए हैं, अंदर डाला, फोटो खींचे, फोटो दिखते रहेंगे, लेकिन ऐसी कंडीशन में भी हमारा कार्ड कब आगे जाकर के बाय बाय कर दे। तो अपने कार्ड को किसमें आपको फॉर्मेट करना है, उसी कैमरे के अंदर जिसे आप शूटिंग करने के लिए जा रहे हैं, चाहे वो डीएसएलआर हो या कैमकॉर्डर। कैमकॉर्डर के अंदर कार्ड डाला तो आप कैमकॉर्डर के अंदर फॉर्मेट कीजिए, तब इसको आप उपयोग में लीजिए, अदरवाइज मत लीजिए। इस कैमरे में दो एसडी कार्ड होते हैं, तो ऐसे जैसे इस कैमरे के अंदर भी दो SD CARD के स्लॉट बने हुए हैं। तो मैंने कई बार एक नोट किया है कि जब भी मैं इस कैमरे के अंदर एक कार्ड डालता हूं और रिकॉर्डिंग को शुरू करता हूं तो एक मैसेज इसके ऊपर डिस्प्ले हो जाता है कि आप अपना SD CARD अंदर इनपुट कीजिए, जबकि एक होता है, एक नहीं होता है, तो वो मैसेज आता है। मतलब इस कैमरे का जो सॉफ्टवेयर है वो इस बात की जानकारी रखता है। तो आप लोग जहां तक हो सके वहां तक अगर टू कार्ड स्लॉट वाला कैमरा आपके पास में है तो आप दो कार्ड सेम चौंसठ जीबी चौंसठ जीबी बत्तीस जीबी या बत्तीस जीबी सेम कार्ड इनपुट करके रखें, ताकि कैमरा अपने आप को परिपक्व रखे। ये हमारे ऊपर निर्भर करता है। मेरे पास में जो कार्ड है उस कार्ड को मैं इसमें यूज़ कर रहा हूँ, इसमें यूज़ करता करता मैंने इस कार्ड को निकाला और मेरा कोई असिस्टेंट फोटोग्राफर वहाँ पे है तो मैं उसको दे देता हूँ कि तू ऐसा कर, अब ये तेरे अपने कैमरे के अंदर ये कार्ड डाल दे और इसमें शुरू हो जा फोटोग्राफी करना, या फिर कैमरे से निकाल के इसमें डाल दिया और इसमें वीडियोग्राफी करना शुरू कर दिया। क्योंकि कई बार क्या होता है, हमारे पास में कार्ड कम होते हैं, वहां पर जाने के बाद में हमारी सिचुएशन बदल जाती है। हमें ऐसा महसूस होने लगता है कि यार हमारे पास में कार्ड की जो कैपेसिटी है वो बहुत ज़्यादा कम रह गई है, या इस इसमें जितने फोटो और आना चाहिए और अभी कार्यक्रम बहुत ज़्यादा पड़ा हुआ है। तो ऐसी कंडीशन में हम लोग क्या करते हैं, उसको निकाला, इसको डाला, इसको डाला, उसको डाला। ये मत कीजिए आप। जिस कार्ड को इसमें डाल दिया उसी में रखिए और जिस कार्ड को इसमें डाल दिया उसी के अंदर रखिए। उस कार्ड को बार बार इसमें से इस कैमरे में, इस कैमरे से उसमें, उससे उसमें ये डालना बंद कर दीजिए। बाकी कभी न कभी मैं कह रहा हूं कि ये समस्या आ सकती है। नॉर्मली बाजार से जब हम कार्ड खरीदते हैं तो सस्ते वाले कार्ड उठा करके ले आते हैं, तो इस आदत से भी हमें बचना चाहिए। ये मेरे पास में सस्ता कार्ड है, सॉरी ये वाला। अब ये कार्ड ठीक है, मेरे पास में आपात स्थिति के लिए पड़ा रहता है, लेकिन जब भी मैं इस कार्ड का इस्तेमाल करूंगा और जिस कैमरे में भी डालूंगा तो सबसे पहले उसको मैं फॉर्मेट करूंगा, उसके बाद मैं इस्तेमाल करूंगा। ये सिर्फ आपातकालीन स्थिति के लिए सस्ते कार्ड अच्छे हो सकते हैं, लेकिन जो क्वालिटी के कार्ड आते हैं वो कार्ड हमें खरीदना चाहिए, जिसकी राइटिंग स्पीड भी अच्छी हो और जिसकी रीड करने की स्पीड भी अच्छी हो। ब्रांडेड चीज़ में विश्वास करें और ब्रांडेड चीज़ को ही खरीदें। एक आदत मैंने बहुत सारे मेरे इर्द गिर्द जो फोटोग्राफर्स काम करते हैं उनमें देखी है कि वो क्या करते हैं, फोटो लिया, देखा, अच्छा लगा ठीक, नहीं तो डिलीट मार दिया, फिर दोबारा ले लेते हैं। और बहुत सारे तो जब माना कि पूरा कार्यक्रम हमारा ख़त्म हो गया और हम कहीं चेयर पे बैठे हुए, तो वहाँ पर फ़ोटो को वापस रिव्यू करते हैं सेम टाइम में, जबकि हमारे प्रोग्राम अभी भी बाकी है, हमारा सारा काम नहीं हुआ है। वो रिव्यू करते हैं और उसमें से इतना फास्ट उनके उंगलियां चलती है, cut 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 cut, zoom करते हैं, आउट करते हैं, ये करते हैं, वो करते हैं, वो वहीं बैठे बैठे डिलीट मारना शुरू कर देते हैं। मैं समझ सकता हूँ कि मुसीबत ये है कि इतने सारे फोटो हो जाते हैं, कंप्यूटर पे ढेर करेंगे, उसके बाद में हमें थोड़ा सिलेक्शन करने में समय ज़्यादा लगेगा। हम लोग कार्यक्रम में बैठे हुए हैं तो हम डिलीट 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 मारना शुरू कर दें, या हमने जो भी फोटो खींचा है उसमें आंखें बंद आ गई, ऐसा कुछ हो गया तो हम उसको उसी टाइम डिलीट कर देते हैं। जहां तक मैं समझता हूं इस आदत से भी हमें बचना चाहिए। जब हमारा कार्ड इस कैमरे के अंदर लगा हुआ है और जब हमने 70% काम कर दिया है या सेवन एटी परसेंट काम कर लिया है, 20% काम ही और रहा है और हम इसमें फ़ोटो ले रहे हैं, हमारी पूरी जो वेडिंग है वो इसके अंदर पड़ी हुई है और हम उसमें डिलीट ये वो ऐसा ऐसा कुछ भी करना शुरू कर देते हैं, उसका रिव्यू करना शुरू कर देते हैं, हम एक दूसरे को फ़ोटो दिखाना शुरू कर देते हैं। तो मेरे भाइयों, इस आदत से भी बचना चाहिए, क्योंकि जब भी आपको जो भी करना है आप आराम से घर पे चले जाए, कंप्यूटर पे ले ले, अपनी शॉप पे चले जाए, कंप्यूटर पे ले ले, उसके बाद में आप जो करना है करिए, लेकिन एक बार आप सुरक्षित हो जाइए। कई बार आपने महसूस किया होगा कि जब आप फोटो क्लिक करते हैं और क्लिक करने के साथ ही आपको पीछे जो स्क्रीन है उसके ऊपर आपको एक वेट का मार्किंग, जो डमरू होता है ना, हम लोग उसे डमरू कहते हैं, वो आपको दिखाई देता है। तो हम उसको देखते रहते, मैंने कईयों को देखा, वो देखते रहते देखते रहते, कुछ नहीं लिया और बैटरी बाहर निकाल देते हैं। वो वेट इसलिए आ रहा है कि आपका एक सिस्टम है इसके अंदर, फोटो आया है, वो कंप्रेस कर रहा है, उसका एक चल रहा है, प्रोसेस चल रहा है, वो फाइनली कार्ड के अंदर जाकर के सेव करेगा। तो इसके बीच में इसको भी सांस लेना पड़ता है। हम लगातार खटाक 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 फोटो खींचते रहते हैं तो वो मार्किंग आ जाता है। तो ऐसे समय में ये गलती आप नहीं करें। मैंने कईयों को देखा है कि लिया और बैटरी बाहर निकाल के डाला और वापस दूसरा फोटो खींच देते। वो ये भूल जाते हैं कि हो सकता है मेरे पहले वाले फोटो साफ हो गए हो या करप्ट हो गए हो, या फोटो दिखेंगे भी सही तो कोई नीचे से कटा हुआ, कोई ऊपर से कटा हुआ, ऐसी, ऐसे भी हो जाते हैं। मेरे पास में ऐसे बहुत सारे केसेस आए हैं।
और अपने अनुभव से ये बातें मैं आज आपको बता रहा हूं, न कि मैं अपनी मर्जी से। एक हमारे दिल के अंदर ये होता है कि यार हम ऐसा करें कि इस कैमरे के अंदर एक ही इतना बड़ा कार्ड डाल दें कि जिससे हमें कोई झंझट नहीं, एक शादी, दूसरी शादी, तीसरी शादी, चौथी शादी ऐसी चलती रहे। एक सौ अट्ठाईस जीबी का ला करके डाल दिया, या इससे बड़ा कार्ड कोई अगर कैमरा सपोर्ट कर रहा है तो वो ला करके डाल दिया। कहाँ ज़रूरत है भाई, हम हमें ज़्यादा कार्ड लेना चाहिए। मैं सोचता हूँ मेरे पास में टोटल जितने भी कार्ड हैं वो सब चौंसठ जीबी के ही है और उसी से मैं अपना काम करता हूँ। उसके ऊपर मैंने बिल्कुल नंबरिंग करके रखा है, one two three four five six seven eight ऐसा। और उसमें भी जो फोटोग्राफी के लिए जिन कार्ड को मैं इस्तेमाल करता हूँ तो उसमें मैंने P, P for photo, P zero one, P zero two, P three, P four ऐसा करता हूँ। और जो वीडियो के अंदर जिस कार्ड का मैं इस्तेमाल करता हूँ उस पर मैं V zero one, V zero two, V zero three ऐसे उसके ऊपर मैं लिख के रखता हूँ, ताकि मुझे पता होता है कि मेरा वीडियो का एक नंबर कार्ड चल रहा है, अब दूसरा नंबर का देना है, फिर तीसरा, फिर चौथा। ये सीरियल होना चाहिए। यदि हमें समय नहीं मिलता है, हम एक वेडिंग से आए और दूसरी वेडिंग में जाना है तो हम दूसरे कार्ड लेकर के जा सकते हैं। तो वो कार्ड जो वीडियो कैमरे के अंदर चलता है उसको वीडियो कैमरे के अंदर ही चलाएं, और जो P photography, P for photo, तो फोटोग्राफी में चलता है उसको हम लोग फोटोग्राफी में ही चलाएं। इससे हमारे कार्ड की उम्र बढ़ती है और कार्ड के अंदर अनएक्सेप्टेड एरर आने से भी हम लोग बचते हैं। हमारा शूट कंप्लीट हो गया है तो जब आप फोटो को कंप्यूटर पे लेते हैं और कार्ड रीडर की मदद से लेते हैं तो आप कम से कम इस प्रकार के ब्रांडेड कार्ड रीडर जो लगभग दो ढाई हजार रुपए के आते हैं उस टाइप के कार्ड रीडर यूज करें। सस्ते वाले कार्ड रीडर से हमें कभी भी धोखा हो सकता है। आप चाहें तो कैमरे के जो केबल आती है उसे लगाएं कंप्यूटर पर, कैमरा ऑन करें, इंश्योर हो जाए कि आपका बैटरी फुल है, उसके बाद में आप उसमें कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। लेकिन जब हमारा कॉपी पेस्ट चल रहा है तो माउस को छोड़ दें, थोड़ा सा इधर उधर टहलना शुरू कर दें। ऐसा नहीं कि हमारे कॉपी भी चल रही है और हमने कंप्यूटर पे कोई दूसरी चीज़ें ओपन करना शुरू कर दी है, या वो कार्ड तो कॉपी हो ही रहा है और उस कार्ड को ही हम लोग ओपन करना शुरू कर रहे हैं। मत कीजिए ऐसा, इत्मीनान रखिए, शांति रखिए। जब हो जाएगा, कंप्यूटर में आ जाएगा, उसके बाद में फिर हम कुछ भी करें। एक बैकअप ले लिया हमने। तो ये बातें आपको बहुत ही ज़्यादा जानकारी में रखना पड़ेगी। तो ये आदत होती है, ये एक हैबिट होती है जिसे हम सबको बनाना पड़ता है, और जिस दिन हमारी ये आदत बन जाएगी, हैबिट बन जाएगी, उसके बाद में हमें इन परेशानियों से कम से कम सामना नहीं करना पड़ेगा। मिलेंगे फिर कभी किसी अगले वीडियो में किसी नई चर्चा के साथ, जो छोटी सी हो लेकिन महत्वपूर्ण हो। जय हिंद, जय भारत।